दोस्तों, आज के इस वीडियो में strainer और filter के बारे में हम बात करने वाले हैं, क्योंकि पिछले किसी वीडियो में आपका कमेंट आया था कि strainer और filter में क्या डिफरेंस है। एक्चुअली ये सवाल सुनने के बाद ये समझ में आ रहा है कि कहीं ना कहीं आपको लगता है कि ये दोनों यानी filter और strainer सेम ही है। तो आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं, एक्चुअली दोनों में कुछ हद तक सिमिलैरिटी जरूर है, लेकिन दोनों का यूज अलग-अलग है। तो आज के इस वीडियो में filter और strainer के डिफरेंस के बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा इसके बीच के सिमिलैरिटी को समझते हैं। देखिए, filter और strainer में काफी समानताएं हैं, जैसे कि दोनों का ही इस्तेमाल किसी फ्लूइड यानी लिक्विड या फिर गैस से सस्पेंडेड पार्टिकल को रिमूव करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। कुल मिलाकर कहा जाए तो दोनों का इस्तेमाल किसी भी डाउनस्ट्रीम इक्विपमेंट में करने से प्रोडक्ट की क्वालिटी और इंटीग्रिटी इन्हेंस हो जाती है, क्योंकि दोनों किसी भी प्रोडक्ट से इंप्योरिटी और कंटामिनेशन को रिमूव करने में काफी मदद करते हैं। मुझे उम्मीद है कि ये चीज आपको समझ आ रहा होगा कि filter और strainer दोनों का ही इस्तेमाल किसी भी फ्लूइड के फ्लो से गंदगी या यूं कहें कि कचड़े को, जो कि किसी भी प्रोडक्ट के क्वालिटी को बेकार करते हैं, उनको निकालने में मदद करते हैं। तो आइए अब थोड़ा सा समझते हैं कि इन दोनों में क्या ही डिफरेंस है, यानी filter और strainer एक दूसरे से किस प्रकार से अलग है। देखिए, strainer और filter में जो सबसे प्राइमरी डिफरेंस है वो उस पार्टिकुलेट्स यानी गंदगी या फिर यूं कहें कि कचड़े के साइज का है। कहने का मतलब जो गंदगी या फिर कचड़ा किसी प्रोडक्ट फ्लूइड के साथ फ्लो कर रहा है और उसका साइज अप्रॉक्स 40 टू 50 माइक्रोन से कम है, तब उसे रिमूव करने के लिए हमें filter की जरूरत पड़ती है। वहीं अगर प्रोडक्ट के साथ जो कचरा फ्लो कर रहा है, जो कंटामिनेशन फ्लो कर रहा है, अगर उसका साइज 40 टू 50 माइक्रोन से ज्यादा है तो उसे रिमूव करने के लिए strainer का इस्तेमाल किया जाता है। अगर आप ये सोच रहे हैं कि ये माइक्रोन क्या है, तो आपको थोड़ा सा इंफॉर्मेशन दे दूं कि माइक्रोन एक मेजरमेंट का यूनिट है जो 1 मिलीमीटर के थाउजेंड्स पार्ट के बराबर होता है, यानी 1 micron equal to 1 divide by 1000 millimetre, यानी 0.001 mm भी आप कह सकते हैं। जनरली अगर देखा जाए तो एक इंसान की आंखें लगभग 25 माइक्रोन तक के साइज के पार्टिकुलेट्स को देख सकती हैं, इसलिए strainer का इस्तेमाल ऐसे पार्टिकुलेट्स यानी ऐसे कण को रिमूव करने के लिए किया जाता है जिसे हम अपनी आंखों से देख सकते हैं। वहीं filter का इस्तेमाल ऐसे पार्टिकुलेट्स को रिमूव करने के लिए किया जाता है जो कि इतने छोटे होते हैं कि उन्हें हम खुली आंखों से देख भी नहीं सकते हैं। तो ये एक बेसिक डिफरेंस है किसी भी filter और strainer में जिसका हमें पता होना चाहिए। इसके अलावा कुछ और डिफरेंस हैं जिनको हम आगे देखेंगे। दोस्तों, अगर इस वीडियो से आप थोड़ा बहुत भी सीख पा रहे हैं, कुछ आपको नया चीज जानने को मिलता है, तो वीडियो को लाइक और शेयर कर सकते हैं और अपनी राय हमें कमेंट करके भी बता सकते हैं, क्योंकि दोस्तों आपका एक लाइक और जो शेयर है ना, ये मुझे काफी मोटिवेट करता है और एक दूसरा वीडियो को बनाने के लिए। और अगर आज मैं वीडियो बना रहा हूं तो ये कहीं ना कहीं आपका प्यार ही है जो मुझे खींच के रखता है एक दूसरा वीडियो को बनाने के लिए, निरंतर मोटिवेट करता रहता है। अदरवाइज ये चैनल कब का बंद हो गया होता और शायद आप कोई दूसरा वीडियो भी ना देख पाते। तो गाइज मुझे उम्मीद है कि आपका सपोर्ट इसी तरह से बना रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अभी तक हमने जो देखा वहां हमने बात किया on the basis of size of particulates, यानी जो सबसे मेजर डिफरेंस देखा वो filter और strainer के बारे में, ये कि ये किस प्रकार एक दूसरे से डिफरेंट है on the basis of size of particulates. अगर हम इसके फंक्शनैलिटी की बात करें तो strainer के केस में फ्लूइड strainer के अंदर से होते हुए बाहर निकल जाता है और जो भी डस्ट या कचरा होता है वो strainer के अंदर कलेक्ट हो जाता है। वहीं अगर filter की बात करें तो इस केस में फ्लूइड filter के अंदर होते हुए बाहर निकल जाता है और जो डस्ट पार्टिकुलेट्स होते हैं वो filter के बाहर वाले लेयर पर ही डिपॉजिट हो जाते हैं। नेक्स्ट, अगर हम रीयूजेबिलिटी की बात करें तो strainer के स्क्रीन को क्लीन करके दोबारा यूज किया जा सकता है और ये बिल्कुल ही आसान है। लेकिन अगर filter के स्क्रीन को हम एक बार यूज कर लिए और वो क्लॉग्ड हो गया यानी भर गया तो फिर हमें दूसरा स्क्रीन यूज करना होता है, यानी filter के स्क्रीन को दोबारा यूज करना काफी मुश्किल होता है। नेक्स्ट पॉइंट, अगर हम प्रेशर ड्रॉप की बात करें तो फ्लूइड जब भी strainer से पास करता है तो उसके फ्लो पर कोई फर्क नहीं पड़ता है, यानी प्रेशर ड्रॉप ऑलमोस्ट ना के बराबर होता है। वहीं जब फ्लूइड filter से पास करता है यानी filter के द्वारा होते हुए निकलता है तो वहां पर हम थोड़ा बहुत फ्लूइड के फ्लो में प्रेशर ड्रॉप ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो गाइज ये था कुछ बेसिक Difference filter और strainer के बारे में। होप आपने कुछ सीखा होगा, मैंने भी काफी सीखा इस वीडियो को बनाने में। तो गाइज एक बार फिर से आप सभी का थैंक्स ऐसे क्वेश्चंस को पूछने के लिए। अगर आपका और भी कोई सवाल हो तो जरूर पूछिएगा, हम यूं ही कोशिश करते रहेंगे आपके सवालों को आसान भाषा में वीडियो के थ्रू बनाने के लिए। सो गाइज, इसी प्रकार की और भी ऑयल एंड गैस से रिलेटेड वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आगे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो जल्दी मिलेंगे किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।